नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज बातचीत तुला लग्न के बारहों भावों में सूर्य किस प्रकार का प्रभाव देंगे, हम इस बारे में जानेंगे। अब तक हमने जाना मेष लग्न से लेकर के कन्या लग्न पर्यंत इन लग्नों में बारहों भावों में सूर्य किस प्रकार का प्रभाव दे रहे हैं, किस लग्न में सूर्य का रत्न धारण करना है, किस भाव में सूर्य हैं तो उनका रत्न धारण करना है। आज बातचीत तुला लग्न में होने वाली है। तुला लग्न शुक्र की ये राशि है, तुला राशि द्वि ये चर राशि है और आपको बता दूं कि ये वायु तत्व की राशि है। इस लग्न की बात करूं तो यहां सबसे कारक शनि, बुध और खुद शुक्र हुआ करते हैं। तुला लग्न और अगर लग्न में ही सूर्य बैठे हों तो वो क्या प्रभाव देंगे, ये तो आप सभी जानते ही हैं कि तुला लग्न के जो जातक होते हैं वो ऐश्वर्यवान जीवन जीने के लिए जाने जाते हैं। यानी जीवन में बैलेंस, हर जगह सामंजस्य बनाना तो उनको आता ही है, सुखद जीवन जीने वाले होते हैं, ये उच्च कोटि के कलाकार होते हैं। अब अगर लग्न में सूर्य हो जाएं, अब यहां ध्यान देने वाली बात है कि ये वो राशि है जहां सूर्य नीच के होते हैं। है तो ये वायु तत्व की राशि, सूर्य वायु तत्व में आए तो उनके बल में वृद्धि होनी चाहिए थी, लेकिन ये चर राशि है और चर राशि में वायु का कोई प्रभाव नहीं, यहां सूर्य नीच के हो जाते हैं। अब यहां बैठे सूर्य अगर आपकी कुंडली में 10 अंश से नीचे हैं तो निश्चित ये आपको परेशान करने वाले हैं, आपको कष्ट देने वाले हैं। अगर ये सूर्य इस अवस्था में पीड़ित हो जाएं तो कष्ट और बढ़ेगा। कैसे? सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इस लग्न में सूर्य आयस होते हैं। अब आयस सूर्य लग्न में बैठ जाएं तो मैंने कहा था कि जिस भी भाव के स्वामी लग्न से आकर के संबंध बनाएंगे तो जातक के स्वभाव में उस भाव से संबंधित प्रभाव बढ़ जाएगा। तो आयस का संबंध अगर लग्न से बन जाए तो जातक के व्यक्तित्व में धन के पीछे भागने की इच्छा बलवती हो जाती है। लेकिन अगर वो सूर्य जो कि आयस हैं और लग्न में आकर के बैठ जाएं 10 अंश से नीचे या 10 अंश तक के होकर के बैठे तो पूर्णतः नीच होंगे और उस अवस्था में ये जातक को धन के पीछे भगाएंगे और धन हाथ में आते आते रह जाएगा। मैं कई बार पूर्व में भी बता चुका हूं आपको, पुनः इस पर बृहद कार्यक्रम करके भी बताऊंगा कि नीच के होने से ग्रह बहुत खराब नहीं होते। नीच के होने का अर्थ है कि ग्रह उस घर में उदासीन है, वो जो रिजल्ट दे सकता था, वो जो रिजल्ट देना चाहता है वो नहीं दे पा रहा है। क्यों? क्योंकि जिस घर में वो बैठा है और जहां से बैठ करके सामने वाले घर को देख रहा है, ये वैसे ही है एक बालक अपने घर में खड़ा सामने के महल को जिसमें वो रह सकता है, जि-, जिसमें उसकी स्थिति बनती है, या यूं कहिए कि जो उसका घर है जहां वो सुख महसूस कर सकता है, जहां वो जाना चाहता है लेकिन जा नहीं सकता, तो वो किस प्रकार के स्वभाव का होगा? उदासीन होगा। क्योंकि जहां वो जाना चाहता है वो यहां उच्च का होता है और यहां वो नीच का। अब यहां वो बैठा है तो सीधी सी बात है कि चाहते तो बहुत हैं, चाहत उसके अंदर बहुत है, वहां से बैठे बैठे वो देख रहा है अपने उस घर को जहां उसे सारे सुख प्राप्त हो जाते हैं, वहां उसके अंदर बल ही बल हो जाता है, लेकिन वो देख रहा है, जा नहीं सकता, तो वो उदासीन है। तो नीच का होने का अर्थ कहीं ना कहीं इतना ही है कि ग्रह उदासीन है, वो रिजल्ट वो नहीं कर पा रहा है जो वो कर सकता है, वो उसे प्राप्त नहीं हो पा रहा है जो वो चाहता है। तो कई बार नीच के ग्रह के लिए भी जरूरत हो तो रत्न धारण करके उसे हम बल दे सकते हैं, उसका लाभ ले सकते हैं। लेकिन सूर्य ग्रहों के राजा हैं और मैं आपको तुला लग्न में चूंकि ये कारक नहीं होते, आईएएस होते हैं परंतु कारक नहीं होते, मैं इनके रत्न की सलाह यहां पर नहीं दूंगा। चूंकि आईएएस होकर के लग्न में बैठे हैं, अतः आपको इस सूर्य की आजीवन आवश्यकता है। क्यों आवश्यकता है? क्योंकि जीवन पर्यंत धन को आपकी आवश्यकता है, आय की आवश्यकता है, प्रॉफिट की आवश्यकता है। और अगर ये सूर्य नीच के हैं तो प्रॉफिट आएगा नहीं, काम बनते बनते बिगड़ेंगे, उदासीन है, रास्ते बनेंगे, आपको रास्ते दिखेंगे भी, लेकिन हाथ में पैसा नहीं आएगा। लेकिन अगर ये सूर्य 10 अंश से ऊपर है, शुक्र के साथ इनके संबंध नए तात्कालिक मैत्री में अच्छा बन रहा है, तो ये समभावस्थ हो जाएंगे, रहेंगे तो नीच के घर में, लेकिन रिजल्ट समभाव वाला देंगे। और अगर उसमें कहीं से गुरु की दृष्टि इन पर पड़ जाए या कोई शुभग्रह इनको देखे, उस अवस्था में ये सूर्य लाभ देने वाले बन जाएंगे, रिजल्ट करने वाले बन जाएंगे। अगर यहीं पर इस सूर्य के साथ बुध बैठ जाएं तो ये बुधादित्य योग माना जाएगा। कई लोग कहेंगे कि सूर्य यहां पर नीच के हैं, बुधादित्य योग नहीं बनेगा, जबकि ये भ्रम है। नीच के होने के बावजूद पहले तो हमें अंशों को देखना है और इसके बाद ये तय करना है कि इस बुधादित्य का फलाफल कितना होगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो एक ग्रह है बुध, वो पूर्ण योग कारक है और इस लग्न में अगर देखा जाए तो वो केंद्र त्रिकोण राजयोग बना रहा है। अतः ये बुध अगर यहां पर साथ में सूर्य के बैठ जाए तो ये उच्च कोटि का बुधादित्य योग बनेगा। अगर सूर्य अगर सूर्य कुंडली में 10 अंश से ऊपर हैं तो निश्चित ये श्रेष्ठ लाभ देने वाला होगा इस अवस्था में। और अगर सूर्य 10 अंश के नीच, नीचे के हैं तब भी मैं ऐसे जातकों को कहूंगा कि सूर्य की नित्य आराधना करिए, सूर्य को नित्य अर्घ दीजिए, पिता का सम्मान कीजिए, सूर्योदय के बाद तक कभी मत सोइए। सूर्य को ठीक रखना चाहते हैं, सूर्य को बलवान रखना चाहते हैं तो सूर्य है दिनचर्या, मौसम चाहे कोई भी हो, सूर्य अपने समय पर आ जाते हैं तो सूर्य को बलवान ऐसे ही बना सकते हैं। अब आइए कुंडली के द्वितीय भाव में, ये जल तत्व की राशि है, मित्र मंगल की राशि है। यहां पर सूर्य अगर धने आयेस होकर के धन भाव में बैठ जाएं तो ये महाधनी योग बनाएंगे। यहां पर सूर्य अच्छा रिजल्ट देंगे। हालांकि जल तत्व की राशि है, अतः सूर्य की वो प्रखरता कम होगी, लेकिन इसके बावजूद अब इसमें जरा दो बातें आपको बड़े आराम से आसानी से अपने आप से निकाल लेनी है, क्योंकि इस लग्न में ये कारक नहीं है। अगर बात मंगल की की जाए तो वो पूर्णतः अकारक नहीं है। मंगल इस लग्न में चूंकि एक केंद्र के मालिक होते हैं, कारक वो भी नहीं है, लेकिन पूर्णतः अकारक नहीं है। तो पूर्णतः अकारक न होने के कारण यहां पर अगर सूर्य बैठे हैं तो सीधी सी बात है कि जल तत्व राशि का प्रभाव तो उन पर अवश्य पड़ेगा, जिसके चलते उनके प्रभाव में कमी आ जाएगी। लेकिन यहां पर बैठे सूर्य यदि बुधादित्य योग बना ले, गुरु के साथ संबंध बना ले, या फिर यहां पर बैठे सूर्य इस कुंडली में बलाबल के साथ हो, यानी 10 अंश से, माफ करिएगा, 10 से 15 अंश के बीच के हों, 15 या 20 अंश के हों, तो ये जातक को जबरदस्त फायदा देंगे। धन जातक के जीवन में कभी कम नहीं होगा, आय के रास्ते कभी बंद नहीं होंगे, धनवान जातक सदैव बना रहेगा। लेकिन अगर ये सूर्य पीड़ित हो जाते हैं तो मान लिया जाए कि इसी अवस्था में ये सूर्य कमजोर है, शनि से अथवा राहु से दृष्ट, अथवा शनि राहु, राहु इनके साथ बैठा है, शनि नहीं। मैं बार बार लोगों से कहता हूं कि लोगों के मन में ये जो भ्रम है कि शनि सूर्य एक साथ है तो शनि और सूर्य के प्रभाव में कमी आ जाती है, ऐसा नहीं है। ये दोनों पिता पुत्र हैं और एक साथ हों तो शनि का बल बढ़ जाता है, शनि का बल कमजोर वहां नहीं होता। और अगर इस लग्न में साथ हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि तुला लग्न में वो योग कारक होते हैं, तो शनि का बल और बढ़ ही जाएगा। लेकिन अगर ये सूर्य अच्छी अवस्था में है, कहीं से इन पर गुरु की दृष्टि पड़ रही है और शुक्र के साथ, साथ ही साथ मंगल के साथ इनके संबंध अच्छे बन रहे हो, तात्कालिक मैत्री बनती हो, तो जातक निसंदेह महाधनी होगा। अब कुंडली के पराक्रम भाव में आ जाइए। अग्नि तत्व की ये राशि है, गुरु की राशि है, गुरु से ये अति मित्र होते हैं। अगर कुंडली में सूर्य और गुरु का संबंध तात्कालिक मैत्री में श्रेष्ठ बन जाए तो आयेस जाकर के पराक्रम भाव में होंगे, जातक आजीवन अपने पराक्रम से धन कमाएगा। जातक अपने पराक्रम से आजीवन धन कमाएगा, धन की उसे कमी कभी नहीं होगी। यहां पर बैठे सूर्य जातक को श्रेष्ठ पराक्रमी, पराक्रम से अपने भाग्य का विधाता बनाने वाला है। यहां पर बैठे सूर्य जातक के छोटे भाई बहनों को और बड़े भाई को भी लाभ दिला देगा, क्योंकि ये गुरु की मूल त्रिकोण राशि है, गुरु बड़े भाई बहनों के कारक हैं, उनके लिए भी ये जातक श्रेष्ठ लाभदायी बनेगा। अब हम आगे बढ़ जाते हैं। अगर यही सूर्य कुंडली के चतुर्थ स्थान में आ जाएं तो क्या होगा?
तो ये जो राशि है ये चर राशि है, मकर राशि चर राशि है। और आपको मैं बता दूं कि यहां पर अगर सूर्य हो जाते हैं तो सीधी सी बात है कि ये शनि का घर है, ये शनि का घर है और यहां पर सूर्य अपना जो प्रभाव देंगे, अगर इनका संबंध शनि के साथ ठीक हो, तात्कालिक मैत्री में शनि के साथ ठीक हो, तो उस अवस्था में आयेश सूर्य आकर के सुख भाव में बैठेंगे, स्व उपार्जित धन भाव में बैठेंगे, माता के घर में बैठेंगे। जातक अपने जीवन काल में भूमि, भवन, वाहन, माता, इन सभी सुखों को पाएगा, सभी सुखों को पाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये चर राशि है, यहां बैठे सूर्य माता के कमजोर स्वास्थ्य को दर्शाएंगे, कई बार पिता के साथ संबंध को कमजोर कराएंगे, इस बात का आपको ख्याल रखना है। लेकिन ये सूर्य ज्यादा कमजोर तब माने जाएंगे जब पीड़ित हों, जब ये राहु से अथवा राहु के साथ अथवा शनि से दृष्ट हों, इनको ग्रहण लगा हुआ हो, कमजोर हो। अगर ये सूर्य बलाबल के साथ हैं तो निश्चित आप अपने पराक्रम से अपने जीवन काल में ये सारे सुख भूमि, भवन, वाहन का पाएंगे। और अगर यहीं साथ में बुध बैठ जाएं तो बुधादित्य योग बनेगा, यानी भाग्येश और आयेश का संबंध सुख भाव में यह अत्यंत श्रेष्ठ राजयोग हो जाएगा। और उस अवस्था में जातक धनवान, ऐश्वर्यवान, हर सुख को भोगने वाला बनेगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुंडली के पंचम स्थान में आ जाइए। इस लग्न का सबसे कारक भाव ये बनने वाला है, क्योंकि ये और ये सबसे कारक है। शनि की मूल त्रिकोण राशि है, वायु तत्व की राशि है। अब अगर यहां पर आकर के बैठ जाते हैं सूर्य तो क्या होगा? पुनः कहूंगा कि यदि शनि के साथ संबंध ठीक तो यहां पर बैठे सूर्य अत्यंत श्रेष्ठ फल देंगे। निश्चिंत हो जाइए कि इस लग्न में अकारक होने के बावजूद ये श्रेष्ठ लाभ देंगे। हां, यहां पर बैठे सूर्य पीड़ित होने की अवस्था में जातक को ज्ञान और संतान में कमी लाएंगे, लेकिन अगर वो पीड़ित नहीं तो ये सारे सुख जातक को प्राप्त होगा, ज्ञान का भी, संतान का भी, धन का भी। जातक पूर्ण विद्वान और बुद्धिमान होगा। लेकिन अगर यहां पर सूर्य बैठे हैं तो कहीं ना कहीं गर्भ वगैरह होने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, क्योंकि ये तेज हैं, अग्नि है, निश्चित और निसंदेह जातक को तेजस्वी पुत्र होगा, लेकिन विलंब से, देर से। अब अगर इस सूर्य पर कहीं से गुरु की दृष्टि हो जाए, कहीं शुभ ग्रह का संबंध हो जाए, तो उस अवस्था में ये सूर्य और श्रेष्ठ लाभदायी हो जाएंगे। और निश्चिंत कहूंगा कि इस सूर्य का रत्न तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, आराधना इस सूर्य की करके, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करके आप अधिकाधिक धन के मालिक बनेंगे, आय कमाने वाले बनेंगे। अब हम आ जाते हैं कुंडली के षष्ठम स्थान में। अगर यहां सूर्य हो जाए तो क्या होगा? तो निश्चित रूप से जातकों को ऋण में डालेंगे, क्योंकि ये जो राशि है मीन राशि द्विस्वाभाविक और जल तत्व की राशि है। निश्चित ये गुरु की राशि है तो सूर्य के लिए अतिमित्र का घर हो गया। लेकिन ये ध्यान देने वाली बात है कि ये सूर्य आयेश होकर के षष्ठस्थ हुए हैं। इस अवस्था में मैं कहूंगा कि अगर आप ऋण लेते हो तो बड़े प्रेम से लीजिए, ऋण आपके लिए कभी नुकसान का कारण नहीं बनेगा, क्योंकि आयेश ही ऋण भाव में जाकर के बैठे हैं।
ऋण देने से जरूर बचिए, लेकिन ऋण लेना आपके लिए वरदान के जैसा सिद्ध हो रहा है। तो इस अवस्था में कहूंगा कि जातक जितना ऋण में रहे उसको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। यहां बैठे सूर्य आपको शत्रुओं के भय से, रोग के भय से, हर चीज से मुक्त करेंगे। यहां पर एक बात आपको अवश्य बता दूं कि अगर यहां पर बैठे सूर्य बैठे हैं आपकी कुंडली में और जातक पिता का अपमान करता है, जातक सूर्योदय के बाद तक सोता है, तो निश्चित ये सूर्य कमजोर हो जाएंगे और उस अवस्था में जिस लाभ की हम अपेक्षा कर रहे हैं उस लाभ में कमी आ जाएगी। अब उसी अवस्था में अगर गुरु भी साथ में बैठ जाएं तो निसंदेह ये जातक राजनीति में जबरदस्त कूटनीतिज्ञ बनेगा। राजनीतिज्ञ तो हुआ, कूटनीतिज्ञ बन जाएगा, बुद्धिमान होगा जबरदस्त वो। अब यही सूर्य आकर के कुंडली के सप्तम स्थान में बैठे तो क्या होगा? तो सीधी सी बात है, ये उनके उच्च की राशि है, अग्नि तत्व राशि है, और अगर यहां पर बैठे हैं सूर्य है तो ये चर राशि, लेकिन अग्नि तत्व की राशि है। अब यहां सूर्य उच्च के होते हैं दस अंश तक ही, क्योंकि चर राशि है, सीधी सी बात है दस अंश तक ही उच्च के होंगे। तो दस अंश तक यहां पर अगर हैं तो परम बलवान। जातिका जातक की पत्नी थोड़ी क्रोधी, अगर स्त्री की कुंडली है तो पति थोड़ा क्रोधी स्वभाव का होगा, चिड़चिड़ा, बहुत जल्दी निर्णय ले लेने वाला होगा। लेकिन यहां पर बैठे सूर्य जातक को विवाह के बाद और ज्यादा आय के मामले में श्रेष्ठ बनाएगा। विवाह के बाद आय की स्थिति और श्रेष्ठ हो जाएगी। व्यापार से जातक जीवन काल में श्रेष्ठ लाभ पाने वाला होगा, क्योंकि यहां पर सूर्य आयेश होकर के जाकर के बैठे हुए हैं। और देखा जाए तो सूर्य, ध्यान से समझिएगा, ये मेष राशि अग्नि तत्व की राशि, सिंह राशि अग्नि तत्व की राशि और धनु राशि अग्नि तत्व की राशि। चर स्थिर द्विस्वभाव, चर स्थिर द्विस्वभाव। जातक की पत्नी आएगी, निश्चित वो हो सकता है थोड़े चंचल स्वभाव की होगी, लेकिन जातक को जातक को स्थिर बनाएगी, क्योंकि जातक कैसा है तो सामंजस्य करने वाला है और वो पराक्रम से श्रेष्ठ आय पाएगा। अब हम आ जाते हैं कुंडली के अष्टम स्थान में। यदि यहां पर सूर्य बैठे हुए हैं तो निश्चित रूप से यह शुक्र का घर है, लग्नेश का घर है, लग्नेश के ही घर में बैठे हैं। लेकिन अब ये जो राशि है ये कैसी राशि है? तो ये स्थिर राशि है और भूमि तत्व की राशि है, कोई लाभ नहीं, कोई नुकसान नहीं। यहां पर बैठे सूर्य से कोई सूर्य से कोई नुकसान नहीं आपको हो सकता। अगर ये सूर्य पीड़ित हो जाएं तो निश्चित हड्डियों में दर्द वगैरह की शिकायत आपको हो सकती है। पिता के साथ संबंध कभी खराब न होने दें। और पुनः कहूंगा कि इस लग्न में आपको बहुत सावधान रहना है सूर्य के मामले में, क्योंकि सूर्य आयेश है और आय की आवश्यकता आजीवन बने रहने वाली है। तुला लग्न के प्रत्येक जातक को कहूंगा अपने पिता का सम्मान बनाए रखें, सूर्योदय के बाद तक तो भूले तक न सोएं। ये आपके जीवन का मूल मंत्र है, नोट करके रखिएगा। तो यहां बैठे सूर्य से आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं। यहां बैठे सूर्य को बलवान बनाने के लिए आजीवन सूर्य को अर्घ दीजिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, आपको इस सूर्य का लाभ मिलता रहेगा। यहां बैठे सूर्य धन के मामले में आपको कभी कमजोर नहीं होने देंगे। यहां बैठे सूर्य आपको पैतृक संपत्ति भी दिलाएंगे और आपको धनवान बनाएंगे। तो यहां बैठे सूर्य से आपको कोई दिक्कत नहीं। अब हम आ जाते हैं कुंडली के भाग्य भाव में।
मिथुन राशि वायु तत्व की राशि है, बुध के साथ बुध यहां होंगे, यहां होंगे या यहां होंगे। अब बुध का संबंध अगर ठीक ठाक इनसे बनता है, यहां होते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं। वैसे सूर्य यहां पर शत्रु राशि हो जाएंगे, लेकिन चूंकि बुध यहां पर स्वगृही हो जाने के चलते तुला लग्न में बुध सर्वाधिक कारक होंगे, उस अवस्था में जातक को सर्वदा भाग्योदयी बना देंगे और सूर्य के साथ होने से सुबुधादित्य योग बनाएंगे, श्रेष्ठ लाभ देने वाला होगा। अब इस अवस्था में अगर ये बुध यहां बैठ जाते हैं तो वो केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके बैठे होंगे, और अगर ये बुध यहां पर बैठ जाते हैं तो ये विपरीत राजयोग बना करके बैठे होंगे। दोनों ही अवस्थाओं में ये बुध तो फायदेमंद हो जाएंगे। अब आपको बता देता हूं कि यहां सूर्य भी साथ हो जाए तो वायु तत्व, वायु तत्व की राशि है, द्विस्वाभाविक राशि है, रिजल्ट ठीक ठाक होगा। जातक को भाग्य सर्वदा और श्रेष्ठ मिलने वाला है, क्योंकि यहां बैठे सूर्य पराक्रम भाव को देखेंगे और उस अवस्था में आपको जबरदस्त फायदा देंगे, जबरदस्त लाभ देंगे, क्योंकि यहां सूर्य कारक हैं। अब अगर यहीं पर गुरु भी आपकी कुंडली में हो तो गुरु से भी कोई दिक्कत नहीं है, गुरु भी आपको श्रेष्ठ लाभ दे देंगे, क्योंकि वो परा-, पराक्रमेश हैं। पराक्रमेश और आयेश एक साथ होकर के अगर भाग्य भाव में बैठ जाएं तो सीधी सी बात है कि पराक्रम के बदौलत जातक आजीवन श्रेष्ठ धन कमाने वाला है। अब हम आपकी कुंडली में आ जाते हैं, कुंडली के दसम भाव में। यहां पर सूर्य दिग्बली हो जाते हैं और ये कर्क राशि है, चंद्रमा की राशि है, जल तत्व की राशि है। यहां पर सूर्य थोड़े अपने आप को कमजोर महसूस करेंगे, लेकिन चूंकि ये इनके मित्र का घर है, अगर इस अवस्था में चंद्रमा का संबंध तात्कालिक मैत्री वाला बन जाए तो यहां पर सूर्य आपको श्रेष्ठ लाभ देंगे। पिता के साथ आपके संबंध कई बार कमजोर होने लगेंगे, लेकिन मैं आपको यहां पर कहूंगा कि पिता के साथ इस लग्न के जातक को कभी संबंध खराब नहीं होने देना है। अगर हो रहा है तो समझ लीजिए कि आपके दिन खराब चल रहे हैं, इसको आपको ठीक करना ही है। यहां पर बैठे सूर्य सदैव आपको कार्यक्षेत्र में श्रेष्ठ लाभ दिलाने वाले होंगे। राजनीति में, सरकारी नौकरी में, ऐसा व्यक्ति अगर व्यापार में जाता है तो वहां भी आपको श्रेष्ठ लाभ मिल जाएगा। चूंकि आईएएस होकर के कर्म स्थान में बैठे हैं, जातक अपने कर्म के बदौलत धन लाभ पाएगा और बहुत बढ़िया धन लाभ पाने वाला है। अतः यहां बैठे सूर्य से तनिक भी चिंता नहीं। यहां बैठे सूर्य के लिए भी कहूंगा कि अधिक से अधिक आराधना करिए, उनकी आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, सूर्य को नियमित अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। अब आ जाते हैं सूर्य यदि एकादशस्थ हो गए हैं तो कहना ही क्या है, आजीवन पैसे की कमी आपको नहीं होने वाली है। चाहे माणिक्य पहन ले, न चाहे मत पहने, मैं उसके पक्ष में नहीं हूं, विपक्ष में भी नहीं हूं। अगर आप पहनना चाहेंगे मना नहीं करूंगा, जरूरत नहीं है, क्योंकि इस लग्न में वो कारक नहीं है, अतः जरूरत नहीं है। पर आपकी इच्छा हो तो मना नहीं, क्योंकि इस राशि में ये स्वराशि के होकर के बैठे हैं। अगर यहां पर बैठे आपकी कुंडली में सूर्य छह अंश तक हैं तो, तो पूजा तो आपको हर हाल में करना है। छह अंश से ऊपर हैं तो आजीवन ये सूर्य आपको पैसा देते रहेंगे। छह अंश से नीचे और चौ, माफ करिएगा ये विषम राशि है तो छह अंश तक हैं तो बाल अवस्था में हैं, और छह अंश से चौबीस अंश से आगे हैं तो दोनों अवस्थाओं में आप चाहें तो माणिक्य पहनिए। माणिक्य से ज्यादा, ज्यादा फायदा आपको नित्य सूर्य की आराधना और सूर्य को अर्घ्य देना फायदेमंद रहने वाला है। तो यहां पर बैठे सूर्य आपको ज्ञान के क्षेत्र में, धन के क्षेत्र में, क्योंकि आयेश आय भाव में बैठा है तो सीधी सी बात है कि ये सारा लाभ आपको दे देगा।
अब वहीं पर अगर बुध भी साथ में बैठ जाएं तो भाग्येश और आयेश का संबंध आय भाव में बनेगा, ये बहुत बढ़िया बनने वाला है। उस अवस्था में जातक निश्चित ही भाग्योदय वाला होगा, श्रेष्ठ भाग्योदय वाला होगा। आ जाइए बारहवें भाव में, इस लग्न का, इस लग्न के कारक बुध का ये की राशि है, मूल त्रिकोण राशि है। यहां पर अगर आकर के बुध बैठ जाते, सूर्य बैठ जाते हैं तो क्या होता है? इस अवस्था में यह देखिए कि सूर्य की स्थिति क्या है। बुध तो साथ ही आसपास होने वाले हैं, इन पर किसकी दृष्टि पड़ रही है? कहीं ये पीड़ित तो नहीं? पीड़ित नहीं है तो आप निश्चिंत हो जाइए, आपके पैसे तो निश्चित आपके पास नहीं टिकेंगे, व्यय सदैव आपके साथ बना रहेगा। कई बार पीड़ित होने पर यह व्यय सारे के सारे कोर्ट कचहरी, थाना, पुलिस, इधर उधर बेफिजूल, किसी ने कह दिया ये काम करिए, आपने पैसा लगाया, लेके भाग गया, यानी नुकसान होगा आपके पैसे का। लेकिन अगर ये सूर्य पीड़ित नहीं है, अगर इस सूर्य पर यहां बैठे गुरु की दृष्टि पड़ जाए, अगर इस सूर्य पर गुरु की दृष्टि कहीं से भी पड़ती हो, ये सूर्य आपको कतई नुकसान नहीं देंगे, व्यय कराएंगे लेकिन अच्छे कार्यों में। जातक धर्म कर्म करने वाला होगा, यशस्वी मान सम्मान वाला होगा, लेकिन पीड़ित होने की अवस्था में आलसी होगा, नेत्र का रोगी होगा। अगर ये सूर्य ग्रहण से ग्रसित हैं तो निश्चित जीवन काल में दाग लगवा देंगे, कलंक लगवा देंगे। आप नौकरी में हो तो बॉस के साथ संबंध खराब करा देंगे। इस पर आपको गौर कर लेना है कि वो कितने अंश पर हैं, किसके साथ बैठे हैं। चूंकि ये ध्यान देना है कि ये बुध की राशि है, अतः बुध का संबंध मैं पूर्व में बता चुका हूं कि बुध यहां होंगे, यहां या यहां होंगे, दोनों ही अवस्थाओं में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बस ये देख लेना है कि कोई और पापग्रह जैसे शनि देख तो नहीं रहे हैं अथवा राहु साथ तो नहीं बैठे हैं। अगर साथ राहु बैठे हैं तो निश्चित ये ग्रहण है और उस अवस्था में आपको कष्ट होगा। अब ग्रहण को भी ले लीजिए, यहां पर भी अब आपको कहूं कि मान लीजिए सूर्य यहां पर बीस अंश पर है और राहु आपकी कुंडली में पांच अंश पर है, कोई चिंतित मत होइए, क्योंकि ये दूरी बहुत दूरी है। तो ग्रहण आप कहेंगे, हम कहेंगे जरूर कि हमें प्रथम दृष्टया दिख रहा है कि यह ग्रहण योग है, लेकिन इस ग्रहण योग से कोई कोई कष्ट नहीं होने वाला है, कोई परेशानी नहीं होने वाली है। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने बात की तुला लग्न के बारहों भावों में सूर्य का प्रभाव। चूंकि इस लग्न में सूर्य नीच के होते हैं, अतः इनके बारे में जानना आवश्यक था। कल हमारी बातचीत वृश्चिक लग्न में सूर्य के बारहों भाव में किस प्रकार का प्रभाव बन रहा है, इसे लेकर के मैं आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।